हेलो एवरीवन मैं हूँ Taruna और मैं लाती हूँ आपके लिए इंग्लिश लैंग्वेज से जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस। सर्दी अभी अभी खत्म हुई है और गर्मी ने अपना प्रचंड रूप ले रखा है अभी से ही, और इसीलिए लोगों की तबीयत भी बहुत ज़्यादा खराब हो रही है। आए दिन डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़ रही है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज के वीडियो में हम कुछ कॉमन, कुछ अनकॉमन वर्ड्स जो कि रिलेटेड है मेडिकल से, उन्हें इंग्लिश में जानें। जैसे क्या आप जानते हैं जो इंजेक्शन की शीशी होती है उसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? या नॉर्मल जो शीशी होती है जिसमें हम दवाइयाँ फिल करते हैं, हम नहीं डॉक्टर्स जो दवाइयाँ फिल करते हैं उसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बॉटल तो नहीं बोलते, तो क्या बोलते हैं? जानने के लिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिए। अब सबसे पहले मैं आपको यही बता देती हूँ कि इंजेक्शन की शीशी जो होती है उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं। उसको इंग्लिश में बोलते हैं एम्पूल, ये इसकी स्पेलिंग होती है। और जो नॉर्मल शीशी होती है जिसमें दवाइयाँ फिल करते हैं उसे बोतल तो नहीं बोलते हैं। उसके लिए जो मेडिकल टर्म है वो है फायल, फायल। ओके, अब शुरुआत करते हैं अस्पताल से। अस्पताल, हॉस्पिटल, चिकित्सक, डॉक्टर। अब अभी के टाइम में लोगों का ना पेट बहुत खराब होता है, मौसम चेंज होता है ना उसकी वजह से, तो कभी-कभी जो हमारा बाउल सिस्टम है ना, बॉल्स जो होते हैं, पॉटी जो होती है वो टाइट हो जाती है, उसको सॉफ्ट करने के लिए भी दवाइयाँ देते हैं, जिसे हम हिंदी में रेचक कहते हैं या मुलायम करने की दवाई बोलते हैं। इंग्लिश में क्या कहते हैं? लेक्सेटिव, लेक्सेटिव। अच्छा, अगर हम गिर जाते हैं तो हमारे हाथ में या जहाँ पे भी चोट लगती है वहाँ पे स्वेलिंग आ जाती है, तो एक मुलायम सी पट्टी बांध दी जाती है ताकि जो हमारी स्वेलिंग है वो कम हो जाए, दर्द कम हो जाए। हिंदी में हम उसे प्रलेप बोलते हैं। जो हमारे इंजरी जो होती है, चोट होती है, उसके चारों तरफ बांध दिया जाता है जिससे स्वेलिंग जो है वो कम हो जाए। अब यहाँ पर ये वर्ड तो हम जान ही रहे हैं, प्रलेप को इंग्लिश में क्या कहते हैं, उसे कहते हैं पोल्टिस। पोल्टिस, सूजन, स्वेलिंग, दर्द, पेन। अब दवाइयाँ लेने कहाँ जाते हैं? दवाई की दुकान पर जाते हैं। दवाई मेडिसिन, और दवाई की दुकान मेडिकल शॉप या फार्मेसी, दोनों में से कोई भी वर्ड आप यूज कर सकते हैं। मरीज या रोगी, पेशेंट, बीमार, सिक, घाव, वुंड, और घायल, वुंडेड, शल्यक्रिया, ऑपरेशन, उपचार, ट्रीटमेंट, दर्द का तो मैं बता ही चुकी हूँ पेन, बेहोश, फेंट, उल्टी करना, वॉमिट या थ्रो अप। थ्रो अप एक नया वर्ड है, ये अमेरिकन English में ज़्यादा यूज़ किया जाता है अमेरिका में। They don't say vomit, they say throw up. So throw up का मतलब होता है उल्टी। आराम, रेस्ट। परामर्श, डॉक्टर के पास हम उनकी, उनका परामर्श लेने जाते हैं ना, कंसल्ट। और गर्भपात, अबॉर्शन। खून, उसको खून चढ़ाया जा रहा है, ब्लड। बिस्तर पर आराम, कभी कभी डॉक्टर सलाह देते हैं ना, सलाह एडवाइस। क्या सलाह देते हैं कि आपको बिस्तर पर आराम करना चाहिए, पूरे दिन बिस्तर पर रहना चाहिए, बेड रेस्ट। बेहोशी, एनेस्थीसिया। चोट, पहले भी बात की, वो तो चोट लग जाती है तो पट्टी बांधते हैं। पट्टी को English में क्या कहते हैं? बैंडेज। रक्तचाप, ब्लड प्रेशर। हड्डी, हड्डी टूट जाती है ना तो हड्डी, बोन। डॉक्टर्स कैप्सूल देते हैं खाने के लिए, कैप्सूल को English में भी कैप्सूल ही बोलते हैं। अभी जब कोरोना हुआ था तो बहुत संक्रामक बीमारी थी ये, संक्रामक कंटैजियस और असंक्रामक नॉन कंटैजियस। बैसाखी, बैसाखी पर लोग चलते हैं ना, बैसाखी को क्या बोलते हैं? क्रच। खांसी, कफ। जुकाम, कोल्ड। रोग, डिजीज। चक्कर आना या चक्कर, डिजीनेस। बुखार, ये तो आप सबको पता है, कमेंट सेक्शन में आप ही मुझे बता दीजिएगा कि बुखार को English में क्या कहते हैं। स्वास्थ्य, हेल्थ। सांस लेना, to take breath, to take breath, right. अब कुछ लोगों को दमे की बीमारी होती है, दमा, एजमा, एस्थमा नहीं एजमा, तो उनको है ना एक सांस लेने वाला वाली मशीन होती है उनके पास, जो जब भी उनको एजमा का अटैक आता है तो वो उससे सांस लेते हैं तो मेडिसिन सीधे अंदर चली जाती है। तो उस सांस लेने वाले को हम लोग बोलते हैं इन्हेलर। पथरी, स्टोन। रोग क्षमता, आप में कितनी रोग क्षमता है, रोग से बचने की क्षमता है आपके शरीर में होती है ना, उसे कहते हैं immune, I double M U N E, immune. Doctor के पास जब जाते हैं तो पूछते हैं ना डॉक्टर कि आपकी बीमारी के क्या क्या लक्षण हैं, हमें बताइए। लक्षण, सिम्टम्स। कभी कभी कट फट जाता है तो या चोट का भी निशान रह जाता है, जैसे मेरे यहाँ पर है। स्कार, चोट को बोला जाता है, चोट के निशान को, निशान को बोला जाता है scar, S C A R, scar. फिर पचाना, खाना पचाना, पचाना डाइजेस्ट। थकान, मुझे तो बहुत थकान हो जाती है दिन के एंड तक, थकान फटीक। और उसके बाद मुझे मालिश की ज़रूरत होती है, हाथ पैर दर्द करने लगता है ना तो मालिश की ज़रूरत होती है, मालिश, मसाज।
बेहोश, अनकॉन्शियस और सचेत, जो अपने होशो हवास में हो, उसे कहते हैं कॉन्शियस। शल्य चिकित्सा, सर्जरी या ऑपरेशन, शल्य क्रिया हमने पहले देखा था ना, सर्जरी या ऑपरेशन दोनों बोल सकते हैं। और चिकित्सा, थेरेपी। मुझे तो आजकल भूख ही नहीं लगती, भूख, एपेटाइट। ये बीमारी तो बहुत घातक है। कोरोना थी ना, कोरोना बहुत घातक थी। घातक, फैटल। निदान, डायग्नोस। अस्वस्थ, इल। स्वस्थ करना, heal, H E A L, heal. औषध निर्देशन, प्रिस्क्राइब। संक्रमण, इन्फेक्शन। पोषण, न्यूट्रिशन। विष, पॉइजन। टीका लगाना, बच्चों को लगाते हैं ना टीका, टीका लगाना, वैक्सीनेट। चोट लगने पर खून बहने लगता है, खून बहना, ब्लीडिंग। खरोच, ब्रूज, खरोच लग जाती है ना, ब्रूज, उसे ब्रूज कहा जाता है। और दवाई की खुराक होती है, खुराक को बोला जाता है डोज। अभिघात, ट्रॉमा। तनाव, स्ट्रेन। परिश्रावक, ये हिंदी वर्ड आपको थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा होगा, इंग्लिश में इसे कहा जाता है स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप को हिंदी में क्या कहते हैं अभी ये जान लीजिए। परिश्रावक। सुई, इंजेक्शन, परख नली, टेस्ट ट्यूब और प्राथमिक चिकित्सा किट, इसे कहा जाता है फर्स्ट एड किट। आपके पास भी होगा, क्या क्या है उसमें जरा मुझे बताइए तो। गोली को इंग्लिश में कहते हैं टैबलेट। ताप मापक यंत्र, ये भी अगेन थोड़ा डिफिकल्ट है हिंदी। थर्मामीटर, थर्मामीटर हम नॉर्मली यूज करते हैं। अब जब हाथ टूट जाता है, हड्डी टूट जाती है तो एक यहाँ पर बांध देते हैं, राइट, उसे क्या कहते हैं? Sling, S L I N G, sling. कूफन, हिंदी में क्या कहते हैं? कूफन, और इंग्लिश में स्लिंग। रोगी वाहन, एम्बुलेंस। बेत, बेत को इंग्लिश में बोलते हैं cane, C A N E, cane. Doctors जब ऑपरेशन करते हैं तो उनके पास जो छुरी होती है उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं स्कैल्पल, स्कैल्पल। और कैची, सिजर। I am sure आपको इनमें से कुछ वर्ड्स पता होंगे और कुछ नहीं पता होंगे। अगर मैंने कुछ वर्ड्स छोड़ दिए हैं और आपको याद आ रहा है कि मैंने ये वर्ड्स छोड़ दिए हैं तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं। I am sure आज का वीडियो आपके लिए इंटरेस्टिंग होगा और आपने कुछ नया सीखा होगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और शेयर भी ज़रूर करें। साथ में अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि तभी आपको हमारे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिलेंगे। मैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आऊंगी। Till then have a nice day, bye bye and stay safe and healthy.